नमस्कार friends, स्वागत आप सभी का solution with Abhishek YouTube channel में। फ्रेंड्स, आज बहुत ही दुखद की बात है कि जनरल बिपिन रावत, जो कि वर्तमान में भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे, इनकी पत्नी मधुलिका रावत और 11 अन्य सैनिक अधिकारियों की जो है mi-17VH जो हेलीकॉप्टर है ये कोन्नूर तमिलनाडु में क्रैश हो गया। इस वजह से जो है 11 सैनिक अधिकारी और जनरल बिपिन रावत जो कि भारत के सीडीएस थे और इनकी पत्नी मधुलिका रावत की मौके पे मृत्यु हो गई। एक सैनिक जो है अभी गंभीर रूप से घायल है, लेकिन उनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। हम लोग भगवान से प्रार्थना करेंगे कि वो जो अधिकारी हैं वो बच जाएं। हमारे जो जनरल बिपिन रावत जी हैं और इनकी पत्नी श्रीमती मधुलिका रावत जी की आत्मा को शांति दे और 11 अन्य सैनिक अधिकारियों को भी भगवान इनकी आत्मा को शांति दे। हम सभी लोग जो है ऐसी प्रार्थना करेंगे। अब यहाँ इनके जन्म से मृत्यु तक जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं तो सारे क्वेश्चन इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जनरल बिपिन रावत जी का जन्म जो हुआ था ये 16 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को हुआ। जन्म स्थान जो है पौड़ी गढ़वाल जिला उत्तराखंड और इनका पूरा नाम जो है जनरल बिपिन लक्ष्मण सिंह रावत। इनके पिताजी का नाम जो है ये है general lieutenant general Lakshman Singh Rawat, जो कि भारतीय सेना के पूर्व लेफ्टिनेंट जनरल रहे हैं। अगर बात की जाए इनकी पत्नी का क्या नाम है, श्रीमती मधुलिका रावत। अगर बात की जाए इन्होंने शिक्षा कौन-कौन सी ग्रहण की है, कहाँ-कहाँ से ग्रहण की हैं, तो चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ से इन्होंने जो है शिक्षा ग्रहण की है, जो कि उत्तर प्रदेश में है। एनडीए खड़कवासला पुणे महाराष्ट्र से इन्होंने जो है एनडीए की जो स्टडी होती है, एनडीए की जो पढ़ाई होती है वो इन्होंने ग्रहण की। और डिफेंस सर्विसेज यहाँ पे जो है ये हटा दीजिए आप, यहाँ पे डिफेंस सर्विसेज कर लीजिए, defence services of college Wellington जो कि तमिलनाडु में है, और मद्रास विश्वविद्यालय चेन्नई तमिलनाडु से, और आईएमए देहरादून जो कि उत्तराखंड में है। Command and general staff college जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका में है। इन्होंने जो है यहाँ से जो है शिक्षा ग्रहण की। ये संस्थान है, आप लोग देख लीजिए एक बार। अब आगे देख लेते हैं, इन्होंने जो अपने करियर की शुरुआत की है ये की उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अठहत्तर से। 1978 में जो है 11वीं गोरखा राइफल की 5वीं बटालियन से इन्होंने जो है अपनी करियर की शुरुआत की। भारतीय सेना के जो ये सैंतीसवें उप प्रमुख रहे हैं, वाइस, वाइस चीफ रहे हैं भारतीय सेना के सैंतीसवें, जो कि इनका कार्यकाल रहा है एक सितंबर 2016 से लेके एक सितंबर 2016 से लेके 31 दिसंबर 2016 तक इन्होंने जो है सैंतीसवें भारतीय सेना के उप प्रमुख की पोस्ट पर रहे हैं। अगर बात की जाए भारतीय सेना के 26वें सेनाध्यक्ष कौन थे? तो ये जनरल बिपिन रावत थे। इनका कार्यकाल जो था 31 दिसंबर 2016 से लेके 31 दिसंबर 2019 तक इनका कार्यकाल रहा है भारतीय सेना के प्रमुख के रूप में या सेना अध्यक्ष के रूप में, जो कि 26वें थे। अगर बात की जाए chief of defence, chief of staff committee के जो सत्तावनवें या फिर अंतिम अध्यक्ष जो थे ये जनरल बिपिन रावत जी थे। इनका कार्यकाल जो था ये था कब तक? 27 सितंबर 2019 से 31 दिसंबर 2019 तक इनका कार्यकाल रहा है, जो कि अंतिम अध्यक्ष थे। इसके बाद कोई अध्यक्ष नहीं रहा है इस कमेटी का, तो ये चीज़ आप याद रखें। भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो हैं सीडीएस हैं, ये हैं जनरल बिपिन रावत जी, जिनका कार्यकाल जो शुरुआत हुई थी 1 जनवरी 2020 से और इनकी आज मृत्यु हो गई है, तो इनका कार्यकाल भी यहाँ पे समाप्त हो जाएगा। अब जो है नए जो है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनेंगे, तो इनका कार्यकाल आज ही आज ही तक था, भगवान को यही मंजूर था। अब देख लेते हैं इन्होंने जो है कौन-कौन से पदक से इन्हें सम्मानित किया गया है। तो परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित इनको किया गया है, उत्तम युद्ध सेवा पदक, अति विशिष्ट सेवा पदक और जो है युद्ध सेवा पदक और सेना पदक और जो है विशिष्ट सेवा पदक और एड की कैंप, ये जो है इन्होंने इनको पदक पदक से सम्मानित किया गया है। अगर बात की जाए इनकी मृत्यु कब हुई जनरल बिपिन रावत की, तो ये आज ही के दिन 8 दिसंबर 2021 को इनकी मृत्यु हुई और कहाँ हुई है? कुन्नूर तमिलनाडु में इनकी मृत्यु हुई है। भारतीय वायुसेना के एक हेलीकॉप्टर mi-17BH के क्रैश होने से जनरल बिपिन रावत, जो कि भारत के पहले सीडीएस रहे हैं, और इनकी पत्नी मधुलिका रावत और 11 अन्य सैनिक अधिकारियों की मृत्यु हो गई। एक सैनिक अभी जीवित है जिसका अस्पताल में इलाज चल रहा है। और mi-17BH भारत ने जो है रूस से खरीदा था, ये बहुत ही जो है सक्षम हेलीकॉप्टर है। अगर बात की जाए mi-17BH ने जो है तमिलनाडु के कोयम्बटूर से सुलूर आईएएफ स्टेशन से उड़ान भरी थी, जो कि कुन्नूर तमिलनाडु में क्रैश हो गया है, जिसमें हमारे जो भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं जनरल बिपिन रावत और इनकी पत्नी श्रीमती जो है मधुलिका रावत और 11 अन्य सैनिक अधिकारियों की जो है मौके पे मृत्यु हो गई है, जिसमें से एक अभी जो है जीवित है जिसका जो है अस्पताल में इलाज चल रहा है। तो हम सभी लोग जो है भगवान से प्रार्थना करेंगे कि वो सैनिक अधिकारी जो है बच जाएं और हमारे जो, जो हमारे जनरल बिपिन रावत और इनकी पत्नी जो अभी इस हादसे में और 11 अन्य अधिकारी जो हैं जो कि शहीद हो गए हैं, तो उन सभी की आत्मा को शांति दे भगवान। हम सभी लोग जो है प्रार्थना करेंगे। तो thank you friends, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप लोग लाइक करिए तो करिए, नहीं तो बहुत ही थोड़ा दुख का समाचार है, तो आप लोग जो भी है कर लीजिए। Thank you friends.